नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त edword. मैं आपका स्वागत करता हूं hindi dev tuts पे। जी हां दोस्तों, और आप देख रहे हैं एपिसोड सीरीज। दोस्तों, हमने पहले आपको एक एपिसोड ऑलरेडी दे चुके हैं, जिस एपिसोड में हमने आपको बताया था कि सीएसएस फ्रेमवर्क क्या होता है और टॉप फाइव सीएसएस फ्रेमवर्क के बारे में हमने आपको जानकारी दिया और आप लोगों ने उसे बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया। उसे देखते हुए हमने इसका दूसरा भाग निकाला है, दूसरा एपिसोड निकाला है, जहां पे हम बात कर रहे हैं bootstrap3 के ऊपर टॉप फाइव रिसोर्सेस। दोस्तों, आज मैं जो भी रिसोर्सेस दिखाऊंगा bootstrap3 के लिए, ये मेरा खुद का बनाया हुआ है, खुद का एक्सपीरियंस है। वैसे तो आप गूगल पे सर्च करें तो बहुत सारे रिसोर्सेस आपको मिल सकते हैं, बट जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किए हैं वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। हो सकता है कि शायद आप ना करते हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। आज का जो एपिसोड सीरीज है, आज का जो एपिसोड है वो है bootstrap3 के ऊपर टॉप फाइव रिसोर्सेस। तो दोस्तों, हम शुरुआत करेंगे getbootstrap.com से। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं getbootstrap.com, जो कि है ऑफिशियली वेबसाइट फॉर bootstrap3। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको bootstrap यूज करना है, डाउनलोड करना है, तो आपको उसका जो ऑफिशियल वेबसाइट होता है, हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी ये वेबसाइट दिया हुआ है और बहुत बार ये वेबसाइट का बारे हमने आपको बता चुके हैं, getbootstrap.com, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं bootstrap3। तो दोस्तों, जब भी हम bootstrap3 यहाँ से डाउनलोड करते हैं और जब हम उसे अपने प्रोजेक्ट पे इंक्लूड करते हैं, तो जो डिजाइन होता है वो एक ही टाइप का हो जाता है। आप किसी को भी देखिए, जो भी यहाँ से डाउनलोड करता है और अगर वो अपना एक टेम्पलेट बनाने का कोशिश करता है, तो जो एक डिजाइन आता है वो सेम टू सेम हो जाता है। तो दोस्तों, वो सेम टू सेम ना करने के लिए आप कुछ अलग कर सकते हैं। वो कुछ अलग क्या है वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, मार्केट में बहुत सारा bootstrap के थीम अवेलेबल है जो फ्री है और आप उसे परचेस भी कर सकते हैं। फ्री वर्जन है जो कि उतना अच्छा नहीं होता, और जो परचेस वर्जन होता है वो बहुत ही अच्छा रहता है। आपको मार्केट में bootstrap के स्किन्स मिलेंगे, bootstrap के टेम्पलेट मिलेंगे, bootstrap के थीम मिलेंगे, तीनों ही चीज अलग-अलग है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं बता रहा हूं आपको कि अगर हम getbootstrap.com से अगर bootstrap3 डाउनलोड करते हैं तो हमारा जो डिजाइन है सेम टू सेम हो जाता है। तो उसे हम डिफरेंट कैसे करें। पहला रिसोर्सेस इसी के ऊपर में है दोस्तों। मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि जब भी हम इसी ये जो getbootstrap.com है यहाँ से जब हम डाउनलोड कर लेते हैं और अपना प्रोजेक्ट फाइल सेटअप करते हैं, तो हमारा जो डिजाइन है और डिफॉल्ट टेम्पलेट में आता है। जैसे कि हम यहाँ पे एग्जांपल देख सकते हैं, गेट स्टार्टिंग पे जाके हम गेट स्टार्टिंग पे क्लिक करेंगे और हमें राइट साइड पे एक नेव बार आएगा, और जहाँ पे आप बेसिक टेम्पलेट वहाँ पे क्लिक करके आप जा सकते हैं और एग्जाम्पल देख सकते हैं।
जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एक jumbotron का जो है वो टेम्पलेट दिखाना चाहूँगा। ये देखिए दोस्तों, तो जब भी हम bootstrap प्रैक्टिस करते हैं, हम कोड करते हैं, तो इस टाइप का लुक आता है। तो ये अच्छा चीज़ नहीं है। आप अपने प्रोजेक्ट को और भी अच्छा बना सकते हैं, उसे और भी बेहतर बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए, जो हमारा टॉप फाइव लिस्ट था उसमें से मैं आपको पहला वाला रिसोर्सेस दिखाना चाहूँगा जो मुझे बहुत पसंद है और मैंने काफ़ी वहाँ पे देखा, बहुत सारे चीज़ जो कि वहाँ पे अवेलेबल है, उसे यूज किया, डाउनलोड किया, उसे सीखा और हमारा जो bootstrap 3 का डिज़ाइन है, डिजाइनिंग का जो स्किल है वो शार्प हुआ। आप भी करिए और आपका भी होगा। तो चलिए दोस्तों, मैं पहला रिसोर्सेस आपको दिखाता हूँ जो है बूट स्वैच। जी हाँ दोस्तों, आपने इसका नाम भी सुना होगा, हो सकता है, अगर नहीं सुना तो मैं आपको बताता हूँ कि ये बूट स्वैच होता क्या है। तो दोस्तों, जब भी हम गेट bootstrap से डाउनलोड करते हैं तो टेम्पलेट इस टाइप का लुक आता है, लेकिन अगर हम बूट स्वैच से डाउनलोड करें, सेम चीज है, ये बिल्कुल ही फ्री है दोस्तों, ये बिल्कुल फ्री वर्जन है। अभी देखिए, मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा। जैसे यहाँ बहुत सारे आपको टेम्पलेट दिखाई दे रहे हैं, ये सब है, ये थीम्स हैं दोस्तों। इनका जो लुक्स है वो बाय डिफॉल्ट थीम से चेंज किया गया है। लेस फाइल यूजिंग करके और कस्टम सीएसएस यूजिंग करके देखिए लुक जो है उसे चेंज किया गया है। अब मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ ताकि आप समझ पाएँ। जैसे कि ये वाला, ये मुझे बहुत पसंद है, जिसका नाम है फ्लैटी। अभी फ्लैट डिजाइन बहुत चल रहा था 2013 और 14 में भी, इसलिए ये डिजाइन मुझे बहुत पसंद है। मैंने ये डिजाइन काफ़ी प्रोजेक्ट में यूज किया है। तो चलिए मैं आपको इसका डेमो दिखाऊंगा। प्रीव्यू में जाते हैं तो देखिए दोस्तों, ये है flatty, flat and modern design है। देखिए, हम जब गेट bootstrap से डाउनलोड करते हैं, ठीक है दोस्तों, तो वहाँ का नेव बार ये देखिए इस टाइप का आता है। ऊपर में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक नेव बार है। पर अगर हम बूट स्वैच से जाके डाउनलोड करें कोई bootstrap 3 का जो टेम्पलेट होता है, थीम होता है, सॉरी दोस्तों इसे थीम कहा जाता है, टेम्पलेट नहीं, जो थीम होता है अगर उसे डाउनलोड कर ले तो देखिए नेव बार इस टाइप का आएगा। एक बहुत ही बढ़िया कलर पे दिया गया है, दो कलर वेरिएशन है, अब ये दोनों में से यूज कर सकते हैं। buttons देखिए एकदम फ्लैट आएंगे और कलर भी यहाँ पे थोड़ा चेंजेस है। और दोस्तों टाइपोग्राफी भी देखिए थोड़ा सा डिफरेंट है, ये जो ब्लॉक कोट होता है ये भी डिफरेंट है। टेबल्स देखिए इस टाइप के आएंगे और नीचे जाते हैं फॉर्म भी डिफरेंट आएंगे। और देखिए नैप पिल्स ये भी अलग कलर का आएगा। इसमें बहुत सारे कस्टमाइजेशन ऑलरेडी किया गया है। देखिए यहाँ पे टेप देख पा रहे हैं जो कि बहुत ही अच्छा डिजाइन किया हुआ टेप है। पेजिनेशन देखिए इस टाइप का कलर आएगा। आप चाहे तो ये सब कलर भी कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अंदर कस्टमाइज करने के लिए काफी सारा ऑप्शन दिया हुआ है। देखिए ये प्रोग्रेस बार है। अब हम यहाँ पे देखते हैं jumbotron. देखिए दोस्तों, हमने जब गेट bootstrap से अगर हम इसे डाउनलोड करेंगे तो आपको jumbotron इस टाइप का दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए jumbotron के अंदर एक हेलो वर्ल्ड है और सॉरी, jumbotron के अंदर एक हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ एक वर्ड है और नीचे में कुछ पैराग्राफ है और उसके नीचे एक बटन है। तो देखिए ये जो डिफ़ॉल्ट थीम जो आता है हमारे getbootstrap.com से, उसमें इस टाइप का दिखाई देता है। अगर आप बूटस्वाच से जाके डाउनलोड करें तो उसका जो jumbotron है इस टाइप का दिखाई देगा। तो दोस्तों इसके लिए कोई स्पेशल कोडिंग की जरूरत नहीं होती है, ये ऑलरेडी कस्टमाइज किया गया, किया गया है, बस आपको डाउनलोड करना है, बस आपको डाउनलोड करना है और यूज करना है। तो इस jumbotron के लिए हमने आपको अपना जो bootstrap3 tutorial series था, अगर आपने देखा है तो आप समझ चुके होंगे कि jumbotron कैसे बनाते हैं। अगर जो दोस्त ये पहली बार देख रहे हैं तो मैं अभी उनको बता देता हूं कि jumbotron बनाने के लिए क्या करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे राइट साइड ऑप्शन है, मैं अगर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए आपको कोड दिखाएगा। दोस्तों हम एक डिव लेते हैं जिसका क्लास होता है jumbotron, उसके नीचे हमने एक हेडर लगाया और उसके नीचे एक पैराग्राफ, पैराग्राफ, फिर डिव को एंड कर दिया। देखिए सिंपल सा क्लास है, जैसे हम यूज कर रहे थे डिफॉल्ट वाले पे, इसमें भी कोई क्लासेस यहाँ पे चेंज नहीं है, लेकिन डिजाइनिंग और लुक और फील एकदम डिफरेंट है दोस्तों। अब मैं इसे बंद कर दूंगा। देखिए ये रहा jumbotron, जो कि हम देख रहे हैं बूटस्वाच के एक थीम है जिसका नाम है फ्लैटी, फ्लैटी फ्लैट एंड मॉडेम। ये थीम अगर हम यूज करें तो गेट bootstrap के जो डिफॉल्ट थीम है उसे टोटली डिफरेंट हो जाएगा। तो आप कंप्लीटली आपके डिजाइन के हिसाब से अगर इसे आप डाउनलोड कर लें, इसे डाउनलोड करके अगर अपना project पे डाल दें तो आपका जो वेबसाइट का लुक है वो टोटली चेंज हो जाएगा दोस्तों। थोड़ा बहुत कस्टमाइज करना पड़ेगा और आपका जो वेबसाइट है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों हमने जो bootstrap3 tutorial series में आपको जितना कुछ सिखाया है, आप यहाँ से एक थीम डाउनलोड करिए और उसे सीखिए, ताकि आपका जो डिफॉल्ट वाला जो डिजाइन है वो चेंज हो जाएगा और एक बहुत ही ज़बरदस्त डिजाइन आप सीख पाएंगे। तो दोस्तों ऐसे एक थीम नहीं है, यहाँ पे बहुत सारे थीम हैं बूटस्वाच पे। मैं अगर होम पेज पे जाता हूँ, ये एक बहुत ही ज़बरदस्त रिसोर्सेस है bootstrap3 के लिए, ये मुझे बहुत पसंद है। मैंने मैक्सिमम टाइमिंग पे यहाँ यूज किया हुआ है। देखिए ये इंस्टॉल करना बहुत आसान है। आप बताएंगे कि डाउनलोड कैसे करेंगे। देखिए कोई भी टेम्पलेट आप सेलेक्ट कर लीजिए, सॉरी मैंने फिर से टेम्पलेट बोल दिया, कोई भी थीम आप सेलेक्ट कर लिए bootstrap3 के लिए, जैसे मान लीजिए फ्लैटी, यहाँ पे आपको डाउनलोड बटन दिया गया है, आप डायरेक्टली डाउनलोड बटन पे क्लिक करिए और उसे कंट्रोल ऑल करके कॉपी कर सकते हैं और लेके आपका जो bootstrap.min.css है उसमें पेस्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपका जो डिफॉल्ट वाला bootstrap है वहाँ पे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे इंस्टॉलेशन के लिए आपको इंस्ट्रक्शन भी दिया गया है। देखिए simply download a CSS file and replace the one in the bootstrap.
No messing around with hex value. तो दोस्तों मैं आपको एक थीम डाउनलोड करके आपको चला के दिखाता हूँ, ताकि आप इसमें बहुत सारे थीम दिया गया है। देखिए काफ़ी सारे थीम दिया गया है ताकि आप अपने प्रोजेक्ट पे इसे इंक्लूड कर पाएँ। और आपका डिज़ाइन डिफरेंट हो सकता है, यूनिक हो सकता है। थोड़ा सा अगर सीएसएस आप एडिट कर दे, देखिए यहाँ पे नेव बार किस टाइप का आ रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त नेव बार बनाया गया है और buttons भी बहुत अच्छे हैं, सिंप्लेक्स है ये वाला। और देखिए बहुत सारा थीम है दोस्तों, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा थीम है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप getbootstrap.com से अगर डाउनलोड करते हैं तो आपको डिफ़ॉल्ट स्टाइल मिलता है, लेकिन आप यहाँ से अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा थीम मिलेगा और बहुत ही अच्छा वेबसाइट आप बना सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त टेम्पलेट आप बना सकते हैं, अपना प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए ये जो फ्लैटी थीम है इसे मैं डाउनलोड करके आपको चला के दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसे डाउनलोड करने से पहले आप सिंपली नॉर्मली जैसे गेट bootstrap पे जाते हैं वैसे गेट bootstrap पे जाइए। हम यहाँ पे गेट bootstrap पे जाते हैं, getbootstrap.com, क्योंकि हमें पूरा का पूरा फाइल वहाँ से नहीं मिलता, हम डाउनलोड करेंगे गेट bootstrap से। और देखिए मैं ऑफिशियल पेज से डाउनलोड कर देता हूँ। मैंने ऑफिशियल पेज से डाउनलोड कर दिया। अब मैं इसे सेव कर दूंगा। देखिए डाउनलोड हो चुका है। अब मैं उसे ओपन करूंगा। मैं उसे ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद उसे मैं डेस्कटॉप पे एक्सट्रैक्ट कर दूंगा। उस जिप को मैं एक्सट्रैक्ट कर दूंगा डेस्कटॉप पे। अब डेस्कटॉप पे आ चुका है। तो चलिए हम देखते हैं उसे। दोस्तों मैंने डेस्कटॉप हाइड किया हुआ है। अब चलिए मैं उसे आपको डेस्कटॉप शो कर देता हूँ, शो डेस्कटॉप आइकॉन। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे bootstrap 3.1 गेट bootstrap से हमने डाउनलोड किया। आपको अगर बूटस्वॉच से भी कोई थीम इंस्टॉल करना है तो आपको ऑफिशियली वाला जो bootstrap का पैकेज होता है, फ्रेमवर्क होता है, वो तो डाउनलोड करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों उसे हम खोलते हैं। उसके अंदर देखिए 1 2 3 जो CSS, फॉन्ट और JS तीनों के तीनों हैं। हम अब क्या करते हैं कि C S के, CSS के अंदर घुसते हैं और यहाँ पे देखिए bootstrap.main.css लिखा होगा, ये वाला bootstrap.main.css। इसे राइट क्लिक करते हैं और ओपन विथ अपना जो कोड एडिटर है उसे ओपन करते हैं दोस्तों। तो देखिए ये मेन वर्जन वाला है, ठीक है, और हम इसे मिनिमाइज कर देते हैं और अपने bootswatch.com पे जाते हैं और हम एक थीम डाउनलोड करते हैं। देखिए यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन है। नीचे अगर मैं क्लिक करूँगा तो देखिए मिनीफाई वर्जन वाला मिलेगा और bootstrap.css नॉर्मल वाला मिलेगा। आप चाहे तो कस्टमाइज करने के लिए वेरिएबल डॉट लेस भी डाउनलोड कर सकते हैं और बूट स्वॉच डॉट लेस भी डाउनलोड कर सकते हैं, बट मुझे सिर्फ bootstrap dot main C S S चाहिए। तो यहाँ डाउनलोड में जाके मैं bootstrap main dot C S S पे क्लिक करूँगा और देखिए ये आ गया। मैं इसे कंट्रोल ऑल करूँगा कंट्रोल सी कॉपी कर दूंगा इसे कंट्रोल ऑल करके। फिर अपना जो टेक्स्ट एडिटर है वहाँ पे मैं जाऊँगा और कंट्रोल ऑल करने के बाद में कंट्रोल बी मैं उसे पेस्ट कर दूंगा। और दोस्तों हम सिंपली इसे फाइल सेव कर दूंगा। अब मैं अपना फोल्डर ओपन करता हूँ, ओपन फोल्डर जो हमारा डेस्कटॉप पे है और जो कि bootstrap 3.1.1, ये बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन है दोस्तों। आज का तारीख है 26/5/2014 और टाइम हो रहे हैं ग्यारह बज के चौवन मिनट रात को। तो दोस्तों हम इस फोल्डर को सेलेक्ट कर देते हैं, ओपन करते हैं। अपना project ओपन हो गया और मैं इसे थोड़ी देर के लिए मिनिमाइज कर देता हूँ। ये रहा दोस्तों, हमने जो C S S by default bootstrap min dot C S S जो था, यहाँ पे देखिए ये जो bootstrap min dot C S S था उसे हमने चेंज कर दिया बूट स्वॉच डॉट कॉम वाला पिक पे। ठीक है दोस्तों, इतना ही करना है। अभी हमारा जो बूट स्वॉच का थीम था वो ऑलरेडी इंस्टॉल हो गया है। अब चलिए इंस्टॉल हुआ कि नहीं इसे टेस्ट करने के लिए हम एक टेम्पलेट पकड़ के लाते हैं getbootstrap.com से। खुद लिखने से अच्छा है एक टेम्पलेट यूज कर देते हैं ताकि थोड़ा टाइम बचेगा। तो दोस्तों गेटिंग स्टार्टेड पे जाते हैं और वहाँ से मैं एक बेसिक टेम्पलेट पकड़ता हूँ जो नेव बार वाला था, ताकि मैं आपको एग्जाम्पल दिखा पाऊँ। ठीक है, हम यहाँ पे जाते हैं जहाँ पे यूज किया गया है, देखिए स्टैटिक टॉप नेव बार है और उसमें एक jumbotron भी है। तो दोस्तों हम jumbotron ही टेस्ट करेंगे, इसलिए मैं इस पे जाता हूँ और ये जो है इसका व्यू पेज सोर्स पे जाता हूँ और इसे कंट्रोल ऑल कर लेता हूँ और इसे कॉपी कर लेता हूँ दोस्तों। और अपने कोड एडिटर पे जाके हम अपने project फोल्डर पे एक फाइल बनाते हैं और मैं उसे कंट्रोल भी करके पेस्ट कर देता हूँ और मैं उसे सेव कर देता हूँ दोस्तों index dot H T M L नाम पे, index dot H T M L। अब मैं इसे सेव कर देता हूँ, पर हमें थोड़ा सा यहाँ चेंजेस करना पड़ेगा, जैसे कि bootstrap dot min dot J S ये जो है वो जे एस फोल्डर के अंदर है, ये हमें चेंज करना पड़ेगा। आप अपने इंडेक्स फाइल के नीचे में जाके इसे चेंज कर सकते हैं और इसे सेव कर दीजिए। फिर हम टॉप पे जाएंगे और वहाँ पे जो अपना bootstrap dot min dot C S S है वो सी एस एस के अंदर में है, तो हम इसे चेंज कर देंगे दोस्तों। ये जो पाथ है इसे चेंज कर देंगे। और यहाँ पे उन्होंने custom style sheet for template बनाया था, पर हमारे पास ये नहीं है, हम इसे स्टाइल डॉट सी एस एस कर देते हैं, हम एक अपना बना लेंगे style dot C S S, sorry already C S S लिखा हुआ है, स्टाइल डॉट खाली लगाना है। हम इसे फाइल सेव कर देंगे और सी एस एस के अंदर दोस्तों एक नया फाइल बनाएंगे और उसे सेव कर देंगे स्टाइल डॉट सी एस एस के नाम से।
जहाँ पे हम अपना कस्टमाइज सीएसएस लिख सकते हैं। और हमने उसे सेव भी कर दिया, कंट्रोल एस सेव हो चुका है, इंडेक्स फाइल भी आ चुका है। चलिए अब हम चेक करते हैं अपने ब्राउजर पे कि ये दिख कैसे रहा है। उसके लिए हम डेस्कटॉप पे जाएंगे दोस्तों, मैं सब मिनिमाइज कर देता हूँ। डेस्कटॉप पे जाते हैं और इंडेक्स फाइल को खोलते हैं। ये देखिए दोस्तों, हो गया कमाल। ये रहा project name, home, about, drop down. देखिए ड्रॉप डाउन बिल्कुल काम कर रहा है और ये फिक्स टू टॉप है। और ये देखिए आप देख पा रहे हैं कि ये एक jumbotron है। इसका जो असली टेम्पलेट था जहां से हमने कॉपी किया था, अब देखिए मैं वहां पे आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए ये किस टाइप का दिख रहा है डिफॉल्ट में, और हमने जो बूट स्वाच यूज कर दिया वहां पे देखिए किस टाइप का लग रहा है। तो आपका जो वेबसाइट या project जो भी डिजाइन आप कर रहे हैं उसका लुक और फील एकदम डिफरेंट हो जाएगा दोस्तों, और वो बहुत ही अच्छा लगने लगेगा अगर आप इस रिसोर्सेज का यूज करते हैं। बूट स्वाच पे जाइए और आप वहां से थीम डाउनलोड करिए, उसे इंस्टॉल करिए। हमने आपको अभी अभी इंस्टॉल करके दिखाया, आपको एक टेम्पलेट डाउनलोड करके इंस्टॉल करके, सॉरी गलती हो गया फिर से दोस्तों, हमने थीम डाउनलोड भी किया, इंस्टॉल भी किया और आपको कोड भी करके दिखाया कि ये डिफरेंट किस टाइप का होता है। आप भी इसी टाइप से कर सकते हैं। ये एपिसोड सीरीज है इसलिए मैं डिटेल्स नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन दोस्तों अगर आप डिमांड करेंगे तो मैं स्पेशली एक एपिसोड बनाऊंगा बूट स्वाच के लिए, क्योंकि ये बहुत थोड़ा लंबा है और मुझे लगता है कि जो इन्फॉर्मेशन मुझे देना था हमने दे दिया है। तो दोस्तों ये था हमारा फास्ट और टॉप मोस्ट जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो रिसोर्सेस bootstrap3 सीखने के लिए, यूज करने के लिए। तो दोस्तों चलिए पहला वाला जो था वो हमने कंप्लीट कर लिया, हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको दिखा रहा हूँ bootstrap3 के टॉप 5 रिसोर्सेस में से सेकेंड वाला। जी हाँ दोस्तों, उसका नाम है start bootstrap dot com. दोस्तों ये सेकेंड रिसोर्सेस है जिसका नाम है स्टार्ट bootstrap डॉट कॉम, ठीक है। और यहाँ पे आपको free bootstrap themes and templates मिलेंगे। दोस्तों वहाँ भी टेम्पलेट्स मिल रहा था, सॉरी वहाँ पे थीम्स मिल रहा था और टेम्पलेट्स मिल रहा था, यहाँ पे भी आपको bootstrap थीम्स और टेम्पलेट मिलेगा। दोस्तों कैसे आप डाउनलोड करें, कैसे उसे इंस्टॉल करें, ये तो हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है। देखिए ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे देखिए फीचर टेम्पलेट एंड थीम्स। एक एक बार इस टाइप का हमें प्रॉब्लम आता है कि हम bootstrap3 सीख तो जाते हैं, पर जब अपना webdesign करने लगते हैं, अपना जो project है, अपना जो वेबसाइट है उसे बनाने लगते हैं, तो कुछ पोर्शन ऐसे आते हैं जिसे हम बना नहीं पाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्री का थीम अवेलेबल है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसे देख सकते हैं और अपने project पे इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक यहाँ पे डेमो दिखाना चाहूँगा। ये हम सेकेंड रिसोर्सेस देख रहे हैं दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एक डेमो दिखा रहा हूँ।
एक पे मैं क्लिक कर रहा हूँ ताकि आपको मालूम चलेगा। देखिए ये एक स्टार्टर टेम्पलेट है। आप गेट bootstrap पे जाएंगे तो आपको उतना अच्छा स्टार्टर टेम्पलेट नहीं मिलेगा दोस्तों। देखिए इस टाइप का टेम्पलेट आपको मिलेगा। बट अगर आपको अच्छा स्टार्टर टेम्पलेट चाहिए तो आप start bootstrap dot com पे जा सकते हैं। और मैं इसका आपका लाइव प्रीव्यू दिखाता हूं मैं आपको। एक ज़बरदस्त देखिए स्टार्ट bootstrap, यहाँ पोर्टफोलियो, अबाउट, कॉन्टैक्ट, यहाँ पे जो navigation है इसे फुली कस्टमाइज किया गया है। आप इस थीम को, सॉरी, इस टेम्पलेट को डाउनलोड करके आप देख सकते हैं कि इसे कैसे बनाया गया है। देखिए fixed navbar बनाया गया है, यहाँ पे बहुत ही अच्छा एक एनिमेशन भी दिया गया है। अब मैं नीचे करता हूँ, पोर्टफोलियो भी है। देखिए पोर्टफोलियो पे आप क्लिक करें तो वो पोर्टफोलियो बड़ा भी हो रहा है, उसका डिटेल्स भी आ रहा है, इमेज भी आ रहा है। उसे क्लोज करने के लिए उसमें क्लाइंट फ्लाइंट जितना भी यहाँ पे चाहिए पोर्टफोलियो शो होने के लिए, सिंगल पोर्टफोलियो पेज भी आ रहा है, आप इसे क्लोज भी कर सकते हैं। फिर पोर्टफोलियो के नीचे उस, उन्होंने अबाउट सेक्शन दिया है कॉन्टैक्ट में। देखिए ये एक ज़बरदस्त टेम्पलेट है और वो भी बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों आप इसे डाउनलोड करें, इसे ही यूज ना करें। दोस्तों कभी भी आप कोई भी रिसोर्सेस लाते हैं तो उसे डायरेक्टली कॉपी ना करें, उसे देखें, उसे पढ़ें, उसे समझें और वहां से कुछ आइडिया लें और उसे इम्प्लीमेंट करें। दोस्तों प्लीज़ do not copy किसी का भी टेम्पलेट फ्री हो प्रीमियम हो, आप प्लीज़ कॉपी मत करिए, उन्हें देखिए, सीखिए और अपने ही आइडिया से उसे इम्प्लीमेंट करिए। तो चलिए दोस्तों, हमने आपको ये जो सेकेंड वाला रिसोर्सेस था वो भी दिखा दिया। सेकेंड रिसोर्सेस जो था start bootstrap dot com. दोस्तों डिस्क्रिप्शन पे टॉप फाइव जो रिसोर्सेज साइट हम आपको बता रहे हैं उसका लिंक दिया हुआ है, आप आसानी से देख सकते हैं, जान सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप टेम्पलेट, बहुत सारे टेम्पलेट है स्टार्ट bootstrap डॉट कॉम पे, जिसे आप डाउनलोड करके अपना project Start कर सकते हैं, स्टार्टर बना सकते हैं। एक फ्रेमवर्क रहेगा जहां से आप अपना, जैसे ग्रे स्केल है, ये, ये एक फ्रीलांसर के लिए है, एडमिन के लिए भी अगर आप एडमिन बनाना चाहते हैं तो यहाँ बना बनाया हुआ है, आप इसे डाउनलोड कर ले डायरेक्टली और इसे देखें। देखिए मैं आपको इसका भी एक डेमो दिखाऊंगा एडमिन के लिए। बहुत ही ज़बरदस्त डिजाइन है, आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं कि कैसे एडमिन बनाया जाता है। देखिए एक साइड में नेव बार है और राइट साइड में ये डैशबोर्ड है जिसमें चैट वुट बनाया गया है। ये सारा का सारा bootstrap यूज करके देखिए यहाँ पे चैट के लिए, लाइव चैट के लिए बनाया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं टाइमलाइन बनाया गया है जो कि bootstrap3 में आप बना सकते हैं। देखिए बड़ी ज़बरदस्त, इसमें फॉर्म का भी एग्जाम्पल दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे फॉर्म कैसे बनाया गया है वो बताया गया है। तो दोस्तों ये जो हमारा सेकेंड रिसोर्सेज था start bootstrap dot com. ये मुझे लगता है कि मैंने इसके बारे में आपको काफ़ी चीज़ बताया। ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, आप इसे डाउनलोड करके अपना प्रोजेक्ट में डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि प्लीज़ डू नॉट कॉपी, कभी भी कॉपी मत करिए, इसे डाउनलोड करिए, इसका कोड देखिए, सीखिए, जानिए और उसे अपने आइडिया से इम्प्लीमेंट करिए अपने प्रोजेक्ट पे। तो दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ तीसरा रिसोर्सेस। जी हाँ दोस्तों, आगे बढ़ के मैं आपको दिखाता हूँ तीसरा रिसोर्सेस जो तीन नंबर पे है वो है bootstrap zero dot com. जी हाँ दोस्तों, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया गया है। वो है bootstrap sorry bootstrap zero dot com. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे भी आपको फ्री bootstrap टेम्पलेट और थीम्स मिलते हैं। सेम टू सेम साइट है जो सेकंड वाला रिसोर्सेज था, इसमें डिफरेंट टाइप के हैं, डिफ़ॉल्ट टाइप के ज़्यादा है यहाँ पे और कस्टमर्स टाइप के भी बहुत हैं, टेम्पलेट विद थीम्स भी है और सारा का सारा यहाँ पे आपको फ्री में मिलता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप फ्री में इसे ये सब डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा एक फ्रीलांसर थीम यहाँ का मैं दिखाना चाहूँगा आपको, इसका डेमो दिखाता हूँ। हम देख रहे हैं दोस्तों bootstrap के जो टॉप फाइव रिसोर्सेस है उसमें से तीन नंबर। तो दोस्तों मैं इसका लाइव प्रीव्यू आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सा वेट करते हैं। और ये रहा दोस्तों, इसमें भी जो नेव बार है उसे बहुत ही ज़बरदस्त कस्टमाइज किया गया है। और देखिए ये जो अपना इंट्रो सेक्शन, ये पोर्टफोलियो सेक्शन और ये फुटर, एक सिंपल सा पोर्टफोलियो बनाया गया है bootstrap3 यूज करके। मुझे लगता है ये बनाने के लिए आपको सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे। आप इसे भी डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री दोस्तों। बट कॉपी मत करिए, इसे सीखिए और उसे इम्प्लीमेंट करिए अपने डिजाइन पे। तो दोस्तों मुझे लगता है कि ये तीन नंबर रिसोर्सेज के लिए मुझे ज़्यादा बताना नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि टेम्पलेट और थीम कैसे यूज किया जाता है। ये स्टार्टर टेम्पलेट है, अपना प्रोजेक्ट के लिए आप यूज कर सकते हैं। ये रहा दोस्तों हमारा जो तीन नंबर का रिसोर्सेज था वो। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते मैं आपको चार नंबर जो रिसोर्सेस है वो दिखाता हूँ। तो चार नंबर पे है दोस्तों bootstrap stage dot com. जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पे भी आपको फ्री थीम्स मिलते हैं और प्रीमियम भी मिलते हैं। दोस्तों प्रीमियम के लिए आपको पेड करना पड़ेगा, फ्री एकदम ही फ्री है। लेकिन यहाँ पे कुछ ज़बरदस्त ज़बरदस्त टेम्पलेट दिया गया है जिसे आप देख के बहुत खुश हो सकते हैं। एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे यहाँ पे एक दिया गया है, हम इसका प्रीव्यू अगर देखें दोस्तों नेट थोड़ा सा स्लो है, देखिए ये जो टेम्पलेट है बहुत ही ज़बरदस्त टेम्पलेट बनाया गया है और आप चाहे तो यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आ, कुछ यहाँ के जो टेम्पलेट हैं, जो bootstrap stage dot com, यहाँ के ये सब फ्री है और कुछ पेड है। दोस्तों मैं आपको जितना भी दिखा रहा हूँ सारा का सारा फ्री है। ये जो आप देख रहे हैं प्रोग्रेसियस, ये टेम्पलेट बिल्कुल फ्री है और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त डिजाइन है। देखिए यहाँ पे एक jumbotron सेक्शन बनाया गया है, फिर एक फीचर कंटेंट बनाया गया है जैसे हम अपने ट्यूटोरियल्स पे बना रहे थे। ये देखिए ये एफएक्यू बनाया गया है और एक बहुत ही ज़बरदस्त फुटर बनाया गया है। तो दोस्तों इस टाइप का टेम्पलेट आप शुरू में नहीं बना सकते, इसलिए यहाँ से देखिए और सीखिए। ये बहुत ही ज़बरदस्त रिसोर्सेस मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आपका जो bootstrap3 का जो नॉलेज है वो शार्प हो, आप और भी अच्छा डिजाइन कर पाए bootstrap3 यूज करके दोस्तों, और आपका वेबसाइट ऐसा ऑसम लुकिंग हो जाए कि कोई आपको बीट ना कर पाए। तो दोस्तों अगर आप bootstrap3 पे और भी ज़्यादा कस्टमाइज करना चाहते हैं तो ये सारे टेम्पलेट और थीम्स यूज करिए। पहले इसे देखिए, जानिए, डाउनलोड करिए, प्रैक्टिस करिए, और भी ज़्यादा प्रैक्टिस करिए और अच्छा से अच्छा और ऑसम से ऑसम वेबसाइट आप बनाइए ये सब यूज करके। तो दोस्तों ये हमारा चौथा था, चार नंबर का था bootstrap stage dot com, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया है। अब मैं आपको लास्ट और सबसे बड़ा लिस्ट आपको दिखाना चाहता हूँ। जी हाँ दोस्तों, जो कि है पांचवें नंबर पे। मैंने उसको लास्ट में रखा है लेकिन वो बहुत बड़ा लिस्ट है, मैं आपको सारा का सारा नहीं दिखा सकता। ये एक एपिसोड सीरीज है और मैं ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेना चाहता। तो दोस्तों लास्ट और टॉप फाइव नंबर पे जिसको मैंने रखा है उसे मैं आपको दिखाना चाहूँगा और वो वेबसाइट का नाम है bootstrap hero dot com. जी हाँ दोस्तों, जैसा नाम है वैसा काम भी है। और bootstrap dot hero dot com पे जाएंगे तो ये लिस्ट आपको नहीं मिलेगा। उसके लिए यहाँ पे और भी लिंक दिया गया है, जैसे कि उसके स्लैश देने के बाद आपको the big badass list of 319 useful Twitter bootstrap resources ये टाइप करना पड़ेगा आपको। तो आपको आसानी हो इसके लिए हमने अपने डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको लिंक प्रोवाइड किया है, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए, क्लिक करिए और ये वेबसाइट आपका खुल जाएगा। ये बहुत ही बड़ा एक लिस्ट है ट्विटर bootstrap रिसोर्सेज का और मैं आपके साथ इसे शेयर करना चाहता हूँ। तो दोस्तों अगर ये वेबसाइट पे आप जाएंगे तो आपका फायदा क्या है, देखिए यहाँ पे कंपोनेंट्स लिखा हुआ है और वहाँ पे bootstrap मैक्स लेंथ बोल के है, एक गिटहब project है, ठीक है, जहाँ पे uses badges display maximum length, जो वेजेस है वो मैक्सिमम लेंथ तक दिखाई दे सकता है, इंसर्टिंग टेक्स्ट, और ये एक प्लगइन टाइप का है, इसे आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। और ये वेटेबल है, bootstrap टाइम पिकर भी है, अगर आप अपने bootstrap थीम पे आपका जो bootstrap का project है उसमें टाइम पिकर ऐड करना चाहते हैं, मैं आपको एग्जांपल दिखाना चाहूँगा। हम इसे बंद कर देते हैं।
ये सारा का सारा गिटहब से आपको मिलता है। इसे अगर आप यूज करेंगे, देखिए time picker for Twitter bootstrap two point X लिखा हुआ है, लेकिन आप इसे चाहे तो थ्री पॉइंट के लिए भी यूज कर सकते हैं दोस्तों। ये एक ज़बरदस्त रिसोर्सेस है। अपने प्रोजेक्ट में कुछ नया चीज़ इंक्लूड करना चाहते हैं तो यहाँ पे ज़रूर आएँ। देखिए bootstrap मैक्स लेंथ, ये भी एक गिटहब प्रोजेक्ट है। यहाँ के काफ़ी सारे, यहाँ पे देखिए boostro dot J S guide user through your application via series of bootstrap popover. तो दोस्तों जब भी आप एक वेबसाइट खोलते हैं तो आपको गाइड दिखाई देता है कि ये क्या है, ये नेबर क्या है, यहाँ पे क्या होता है। वो जो गाइडलाइन बनाया जाता है वो इससे होता है। देखिए बूस्ट्रो डॉट जे एस, वैसे नोडी बोल के नोड एक है, a front end validation plugin for Twitter bootstrap, messenger है, ठीक है, जिसमें आप रिप्लेसमेंट कर सकते हैं अलर्ट का। जेकोरी, जेकोरी का टॉफीसी है यहाँ पे, टोसिफी डॉट जे एस। क्या बताएं अंग्रेज लोग को, नाम तो ऐसे ऐसे लिखते हैं कि पढ़ने मुश्किल हो जाए, फिर भी प्लगइन बहुत अच्छा है। ये जेकोरी टेबल प्लगइन है, <laughs> ठीक है, आप इसे भी यूज कर सकते हैं। और ये है bootstrap प्रॉम्प्ट्स। अगर मैं ऐसा पढ़ने लगूं तो ये बहुत ही लंबा लिस्ट है दोस्तों, लेकिन सारा का सारा यूजेबल है। आप इसे देखिए और देखिए यहाँ पे फॉर्म के लिए सेपरेट से बनाया गया है, ठीक है। उसके नीचे अगर हम जाएं तो इनपुट सेक्शन के लिए सेपरेट से रिसोर्सेस है। और ये फ्रेमवर्क इंटीग्रेशन के लिए भी है, जैसे एएसपी में या जावा में आप काम करते हैं, जावा स्क्रिप्ट में और जुमला पे अगर आप काम करते हैं तो ये बहुत ही खुशी की बात है कि अगर आप जुमला पे काम करते हैं तो आप ये सब यूज कर सकते हैं। जैसे जुमला थ्री पॉइंट ओ के लिए है with adaptation the bootstrap framework, ठीक है। जैसे आप पीएचपी के लिए यूज करते हैं, जैसे हम यूज कर रहे हैं, तो उसके लिए भी जैसे कि W P bootstrap dot gallery जो हमारा वर्डप्रेस थीम जो कि पीएचपी पे बेस्ड है, उसके लिए भी bootstrap का यहाँ बहुत सारे प्लगइन है, बहुत ही सारा है दोस्तों, मैं इतना इतना आपको दिखा नहीं सकता। पर्ल के लिए है, पाइथन के लिए है, रूबी के लिए है, वर्डप्रेस के लिए है, सेपरेट प्लगइन्स, थीम्स, रिसोर्सेस। दोस्तों ये बहुत ही बड़ा रिसोर्सेस है, मुझे लगता है ये बहुत है। हाँ बहुत है दोस्तों, मुझे लगता है कि ये सब प्रैक्टिस करने में आपको कम से कम एक आध महीने तो लगेंगे, लेकिन अगर आपने ये प्रैक्टिस कर लिया तो मुझे लगता है कि आप दुनिया में ऐसा कोई भी वेबसाइट नहीं होगा जो वेबसाइट आप फुल्ली रिस्पॉन्सिव और एकदम ज़बरदस्त वेबसाइट आप बना के दिखा सकते हैं लोगों को, या फ्रीलांसिंग पे काम कर सकते हैं bootstrap सीख के। तो चलिए दोस्तों, मुझे लगता है कि ये जो एपिसोड था हमारा सबसे ज़बरदस्त एपिसोड होगा, क्योंकि मैंने आपको एक बहुत ही बड़ा रिसोर्स का जो पैकेज मैंने बना के आपके ऊपर दे दिया है। आप जितना इससे सीखना चाहे, जानना चाहे, आप इसे पढ़िए, इस, इस ये जो रिसोर्सेस है इसे ज़रूर यूज करिए और आगे बढ़िए। दोस्तों हमें आप ज़रूर सजेस्ट करिएगा, हम यहीं पे आपका ये जो हमारा एपिसोड सीरीज है इसे एंड करते हैं। आप हमें ज़रूर सजेस्ट करिए कि हम किस टाइप का वीडियो आपके लिए बनाएं। और आपको हमारा ये bootstrap का महा एपिसोड, दोस्तों मैं इसे महा एपिसोड बोलूँगा, ये एपिसोड सीरीज तो है बट मैं इसे महा एपिसोड बोलूँगा। ये सीरीज आपको कैसा लगा हमें जरूर लाइक करिए, कमेंट्स करिए और हमें बताइए कि दोस्तों ये रिसोर्सेस आपका काम आ रहा है या नहीं आ रहा है। दोस्तों आप जितना ही ज़्यादा सजेशन देंगे हमें पता चलता है कि हम सही वीडियो बना रहे हैं। तो दोस्तों हमें सजेशन देते रहिए, हमारे साथ बात करिए। दोस्तों मैं हर एक रोज रात को ऑनलाइन रहता हूं, आप मुझसे लाइव चैट कर सकते हैं जीमेल के थ्रू। और मेरा जो पर्सनल जीमेल आईडी है वो है hindidevtuts@gmail.com। जी हाँ दोस्तों, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे चैनल पे जाइए, बाकी सारे वीडियो देखिए, bootstrap 3 tutorial series in Hindi, PHP tutorial series in Hindi और दोस्तों एपिसोड सीरीज इन हिंदी। और बहुत ही जल्द हम लॉन्च कर रहे हैं PhD to HTML using Bootstrap 3। दोस्तों जी हाँ, हम PhD to HTML conversion दिखाएंगे आपको और उसे bootstrap 3 पे भी कन्वर्ट करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों यहीं पे मैं अपना एपिसोड रोक रहा हूँ। हमारा वीडियो देखने के लिए many many thanks and thank you so much for watching us. Bye bye दोस्तों।